हे गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे channel intraday guide Shivansh Bhasin में। सो गाइस, आज हम बात करेंगे कि फोर्थ ऑफ Jan two thousand nineteen को nifty banknifty में क्या करके चलना है, कौन से स्टॉक्स है जो कल के ट्रेडिंग सेशन में आउट परफॉर्म दिखा सकते हैं। गाइस, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो मैंने वीडियो अपलोड नहीं करी थी थर्ड ऑफ Jan के लिए, उसका रीज़न क्या था। और आज भी मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया। आज मेरा टाइम था कि आज मुझे कोई ट्रेड नहीं लेना था, सिर्फ मार्केट के सेंटिमेंट्स को समझना था और देखने थे कि मार्केट में या पूरी इकोनॉमी में ऐसी कौन सी न्यूज़ आ रही है, किसकी वजह से हमारी मार्केट और यू एस की मार्केट और हैंग सेंग यानी हांगकांग की एशिया की मार्केट क्यों इतनी इंपैक्ट हो रही है। सो गाइस, एक बहुत बड़ा रीज़न सामने आया, एक बहुत बड़ी चीज़ सामने आई है जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि एक वर्ल्ड मार्केट के अंदर एक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, यानी कि रिसेशन आ सकता है। सो गाइस, वो पूरी न्यूज़ जो है वो मैं एक इसकी अगली वीडियो में लेकर आने वाला हूँ। इस वीडियो में सिर्फ मैं आपको थोड़े बहुत की पॉइंट्स बताऊंगा जिससे आपको हिंट हो जाएगा कि मैंने आपको आज की वीडियो क्यों नहीं दी। साइज आपको सबसे पहले मैं nifty banknifty का चार्ट दिखाऊंगा स्टॉक्स के बाद, उसमें आपको मैं दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से क्या कंफ्यूजन क्रिएट हो रही है nifty banknifty के बीच में, कि हमारे लिए ट्रेड लेना बहुत मुश्किल हो रहा है मार्केट में। और कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो निफ्टी या banknifty के इंडेक्स में है या कुछ जो इंडेक्स के अंदर है वो स्टॉक्स, और हेविली वो हम कहते हैं कि वो एक मेजर इंपैक्ट देते हैं मार्केट में। जब निफ्टी ऊपर जाती है तो वो निफ्टी के साथ चलते हैं, बिल्कुल कम साथ बाई साइड वो अपना काम करते हैं। सो गाइस, उन पे भी एक तरीके के हम कंफ्यूजन देख रहे हैं। वो कुछ ऐसे स्टॉक्स हो रहे हैं जो स्टॉक्स चार्ट्स में हमें वीक दिखा रहे हैं पर वो स्टॉक्स बढ़ रहे हैं। जब मार्केट सौ पॉइंट या डेढ़ सौ पॉइंट निफ्टी गिरी हुई है तब भी वो स्टॉक्स बढ़ रहे हैं। कुछ स्टॉक्स ऐसे हैं जो चार्ट्स में अच्छे हैं, जिनका हम कह सकते हैं कि ब्रेकआउट या शॉर्ट टर्म या टू डेज थ्री डेज में ये प्रॉफिट दे सकता है और अच्छे खासे टारगेट अचीव हो सकते हैं, वो फॉल कर रहे हैं। सो गाइस, ये मार्केट में जो ये कि सडन ये इम्पैक्ट पड़ रहा है, ये कंफ्यूजन क्रिएट हो रही है, ये बहुत हमारी मार्केट को डिस्टर्ब कर रही है। उसकी वजह से हमने देखा है, जो मैंने न्यूज़ आज सुनी है कि दो ट्रेडिंग सेशन के अंदर two point three lakh crore investors के वाइप आउट हो चुके हैं, यानी कि खत्म हो चुके हैं। सो गाइस, ये हमारे मार्केट के लिए बिल्कुल अच्छी बात नहीं है और वर्ल्ड मार्केट के लिए भी अच्छी बात नहीं है। जो भी वर्ल्ड मार्केट के जो सेंटिमेंट्स आ रहे हैं, जो भी विदेशी बाजार हैं, वो बिल्कुल भी अच्छे मूड में नहीं लग रहे हैं। और जो ट्रेड वॉर और जो टैरिफ वॉर हो रहा है, जो कंफ्यूजन चली जा रही है उसके बीच में अभी भी, वो हमारे मार्केट को एक प्रॉब्लम क्रिएट दिखा सकता है। गाइस, जो मैं आपको बता रहा था कि एक प्रोडक्शन आउटपुट कट हो सकता है, जो प्रोडक्शन कट हो सकता है वो स्टार्ट हो चुका है ऑयल के अंदर। सो आज भी हमने देखा था और कल भी देखा था, ऑयल में हमने एक अपस्पर्ट देखी थी आने वाले टाइम में। सो गाइस, अब किस तरीके से हमें मार्केट में ट्रेड करना चाहिए, क्या अभी हमें मार्केट में रुकना चाहिए, मार्केट को कॉशियसली देखना चाहिए, क्या लेवल्स बन रहे हैं क्या नहीं बन रहे हैं, तब हम जाके ट्रेड ले या फिर हम ट्रेड लेना शुरू कर दें। सो गाइस, एक जो मैं रिसेशन की वीडियो बनाने वाला हूँ वो हमारी मार्केट के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये वो वीडियो जैसी आपको मिलती है आप उसे ज़रूर देखिएगा। उसके लिए मेरा बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा जो सब्सक्राइब बटन के साथ में होगा, जिसको आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगी वो वीडियो आने के लिए। गाइस, मैं आपको हमेशा बताते रहता था कि आपको bond deals, ten year bond deals, U S bond deals के ऊपर नजर रखिएगा, तो उससे ही हमें इंडिकेशन मिला है रिसेशन का।
गाइस तो वो वीडियो भी आपके साथ जल्द आने वाली है। अब हम बढ़ते हैं कि हमें क्या ट्रेड लेना चाहिए और किस तरीके से मार्केट में काम करना चाहिए। चार पांच स्टॉक्स जो हम आपके लिए लेकर आए हैं फोर्थ ऑफ Jan के लिए, V-GUARD, HINDPETRO, O N G C, D-MART, REPCO home. V-GUARD short करने की सलाह two one six, two one two के टारगेट के साथ stop loss two two three का आपको लगा के चलना पड़ेगा। HINDPETRO शॉर्ट करने की सलाह two forty four point sixty, two forty one के टारगेट के साथ stop loss आपको टू फिफ्टी थ्री का लगाना होगा। O N G C sell करने की सलाह one nine one thirty nine point seventy, one thirty seven के टारगेट के साथ stop loss आपको इसमें वन फोर्टी सिक्स का मेंटेन करना पड़ेगा। D-MART बाय करने की सलाह one five eight three, one five nine eight के टारगेट के साथ stop loss आपको वन फाइव सिक्स थ्री का मेंटेन करना पड़ेगा। REPCO HOME बाय करने की सलाह four zero four, four zero nine, nine three eighty, three ninety three का stop loss, current market price जो है वो थ्री नाइन्टी एट है। गाइस आपको आप देख रहे होंगे कि मैं आपको stop loss थोड़ी दूर के दे रहा हूँ, targets आपको मैं थोड़ी कम के दे रहा हूँ गाइस, क्योंकि मार्केट बहुत वॉलेटाइल होती जा रही है, मार्केट बहुत कंफ्यूजन क्रिएट कर रही है, उसकी वजह से हमें थोड़ा एक डिस्टेंस मेंटेन रखना पड़ेगा। हमें मार्केट ओपन होते ही ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करना है, पहले हमें ये मार्केट को वॉच करना है कि मार्केट किस तरफ अपनी मूवमेंट दे रही है। हमारे जो स्टॉक्स मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ वो हमारे मूवमेंट के अकॉर्डिंग चल रहे हैं तो ही हम उसमें ट्रेड लेंगे, वरना हम ट्रेड नहीं लेंगे। आज आज गाइज मैंने भी अपने क्लाइंट्स को बिल्कुल भी ट्रेड नहीं करवाया और मैंने भी आज इसमें खुद ट्रेड नहीं करा, पर जब मैंने पूरी रिसर्च करी कि क्यों मार्केट इस तरीके से रिएक्शन दे रही है, हमारे पैसे ऐसे क्यों जा रहे हैं, क्योंकि गाइज मुझे भी लॉस हुआ है दो दिनों में इस चक्कर में, तो मुझे रिसर्च करनी पड़ी थी। सो, बहुत सी ऐसी बातें सामने आई है जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि एक रिसेशन आ सकता है। जो तीस सालों में जैसे रिसेशन आया उससे पहले जो इंडिकेटर हमें बता देता है वो इंडिकेटर सजेस्ट कर रहा है कि अब रिसेशन आने वाला है। गाइस दो नवंबर दो हज़ार छह को, जब दो हज़ार आठ में रिसेशन आया था तो नवंबर दो हज़ार छह में इस इंडिकेटर ने हमें बता दिया था कि अब शायद एक रिसेशन आ सकता है। तो एग्जैक्ट वहां के चौदह महीने बाद हमने दो हज़ार आठ में सबसे बड़ा रिसेशन देखा था। सो गाइस वो इंडिकेटर वापस सजेस्ट कर रहा है आप किस तरीके से काम करना है, क्या आपको पूरी नॉलेज चाहिए, यू एस मार्केट जो पूरी मार्केट्स हैं वो किस तरीके से रिएक्ट कर रही हैं और उनकी ऐसी कैसी बातें हैं जो हमारी मार्केट में रिएक्शन दे रही है, वो पूरी इस वीडियो के लिए मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ जिसका नाम होगा रिसेशन की शुरुआत। उसमें आप जाके ज़रूर उसे देख सकते हैं। सो गाइस अब हम बढ़ते हैं चार्ट्स की तरफ। चार्ट्स हमें क्यों इतना कंफ्यूज कर रहे हैं वो अब मैं आपको मैं दिखाने वाला हूँ, तो बढ़ते हैं चार्ट्स की तरफ। देख सकते हैं कि मैंने ऐसे चार्ट ओपन कर दिया निफ्टी फिफ्टी का। तो गाइस इसमें जो भी मैंने आपको ट्रेंड लाइंस दिखाई थी वो मैंने ज़्यादातर अभी डिलीट कर दिए हैं क्योंकि आपको ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट ना हो, क्योंकि मैंने थोड़े बहुत moving averages और बढ़ा दिए हैं। गाइस कौन से कौन से moving averages बढ़ा दिए हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक मेरे पास हंड्रेड मूविंग एवरेज है, सिंपल मूविंग एवरेज टू हंड्रेड का है, फिफ्टी का है, टेन का और ट्वेंटी का है। गाइस अब हमें देखना है कि अब ये मूविंग एवरेज रिएक्ट कैसे कर रहे हैं और बैंक निफ्टी इसके अकॉर्डिंग रिएक्ट कैसे कर रहा है। गाइस सबसे पहले मैं आपको एक बार और समझा देता हूँ कि किस तरीके से मैंने ये ड्रॉ कर रखा है।
ऊपर से लेकर नीचे तक, जो टॉप से लेकर नीचे तक एक डाउनफॉल आई थी, वहां से मैंने फिबोनाची रिट्रेसमेंट को ड्रॉ कर रखा है। ड्रॉ करने के बाद हम देख रहे हैं मार्केट में कि मार्केट ने पचास परसेंट रिट्रेसमेंट लेवल को, यानी कि जो इस पूरे ड्रॉप का जो पचास परसेंट लेवल था, प्राइस था, वहां पर मार्केट बहुत ज़्यादा स्टेबल कर रही है, उसके ऊपर नहीं निकल पा रही है। गाइस उसके ऊपर निकलने की कोशिश करती है, हम देखते हैं ब्रेकआउट आता है पर एक सडन फॉल आ जाता है, ये फॉल आ जाता है। उसके बाद हम एक और देखते हैं कि कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है, तो ये हमारी मार्केट के लिए एक अच्छी बात नहीं है। अब ये जो फॉल आया है फिफ्टी परसेंट से, ये वापस thirty eight point two percent के रिट्रेसमेंट लेवल पे चला गया है, जो आज इसने लो मारा है। आज की हम बात नहीं करते, सबसे पहले हम बात करते हैं प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन जो थर्ड को हुआ है। थर्ड Jan को क्या हुआ है, जो ये मार्केट ने ये जो कैंडल बनाई है, ये कैंडल जो मार्केट ने फॉल लिया वो टेन डेज का मूविंग एवरेज को ब्रेक कर दिया, two hundred day exponential moving average को ब्रेक कर दिया, हंड्रेड डे मूविंग एवरेज को ब्रेक कर दिया और ट्वेंटी डेज मूविंग एवरेज को ब्रेक कर दिया। यानी कि चार मूविंग एवरेज को ये मार्केट ब्रेक Nifty ने ब्रेक कर दिया था, कल के ट्रेडिंग सेशन में तोड़ दिया था, पर उसके ऊपर दे जाने की क्लोजिंग दे दी, पर तब भी उसने हंड्रेड डे और टेन डे की मूविंग एवरेज के नीचे ही क्लोजिंग दी है। अब जो इसका आखिरी सपोर्ट बन रहा है वो बन रहा है फिफ्टी डे का मूविंग एवरेज, जो कि around ten thousand six thirty का लेवल है। वहां पर देख सकते हैं अगर मार्केट होल्ड कर सके तो। दूसरी बात, इस Nifty में हमें फिफ्टी में क्या शो कर रहा है, जो एक ड्रॉप आया हमने उससे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी। ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने के बाद हमें पता चला कि जो मार्केट ने आज एक फॉल दिया है वो मार्केट शायद इस ट्रेंड लाइन पर जाकर रुक सकती है, रुक सकती है। उसके बाद हम देख सकते हैं कि मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रही है। आप देख सकते हैं ये आपको एक हर्डल रखा हो रहा है ट्रेंड लाइन, इसके ऊपर मार्केट नहीं निकलने की कोशिश कर रही थी। उसके बाद हमने देखा कि मार्केट ने सडनली इसे ब्रेक करने की कोशिश करी, मार्केट ऊपर गई, नीचे आई, फिर अप मूव दी, इसको ब्रेक करा, वापस हमने एक सडन फॉल देखी, फिर मार्केट ऊपर गई और जो इसका प्रीवियस शोल्डर था उसके आसपास जाके मार्केट रुकी। उसके बाद हमने देखा कि मार्केट वापस नीचे आ गई। वापस नीचे आने के बाद अब मार्केट कहाँ तक रुक सकती है, सबसे पहला पॉइंट है कि मार्केट दस हज़ार छह सौ तीस तक रुक सकती है। दूसरा जो सपोर्ट बन के आ रहा है, दूसरा सपोर्ट बन के आ रहा है गाइस, मैं आपको ट्रेंड लाइन और सीधी करके दिखा देता हूँ। दूसरा सपोर्ट आ रहा है अराउंड this level, जो आपको लगता है कि टेन थाउजेंड फाइव एट्टी तक मार्केट जा सकती है। अभी मार्केट ट्रेड कर रही है टेन थाउजेंड सिक्स सेवेंटी पे, तो जो एक कंक्लूजन निकल के आ रहा है मार्केट को रुकना होगा तो यहाँ से तीस चालीस पॉइंट की गिरावट दिखा के रुक जाएगी, फिर वापस हम अपने इस हाइस की तरफ बढ़ना शुरू कर देंगे, वापस हम अपने हायर ट्रेंड लाइन की तरफ या रेजिस्टेंस जो हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रखी है उसकी तरफ बढ़ना शुरू कर देंगे।
और अगर मार्केट इसको होल्ड नहीं करती है तो इसका नेक्स्ट जो टारगेट होगा वो टेन थाउजेंड फाइव एट्टी का लेवल हो सकता है। गाइस अब हम क्यों कंफ्यूजन क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि हमें हर जगह से एक सपोर्ट दिख रहा है, वो सपोर्ट को होल्ड कर रही है मार्केट, उसके ऊपर फिर उसे ब्रेक कर रही है। सो गाइस ये एक कंफ्यूजन क्रिएट कर रही है। अब कंफ्यूजन इस तरीके से क्रिएट हो रही है nifty/BANK nifty के अंदर, वो भी आपको मैं दिखा देता हूँ, आप समझ जाएंगे। ये मैंने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर लिया है। सबसे पहले मैं आपको बात बताना चाहूंगा कि bank Nifty Nifty के अकॉर्डिंगली बहुत ज्यादा स्ट्रांग चल रहा है अभी इस तरीके से, क्योंकि बैंक निफ्टी में जो हमने फॉल आई थी, जो मैंने फिबोनाची रिट्रेसमेंट बनाया, फॉल आने के बाद बैंक निफ्टी ने पचास परसेंट रिट्रेसमेंट को तो क्रॉस कब का कर दिया, उसके आगे इकसठ पॉइंट आठ परसेंट रिट्रेसमेंट को भी क्रॉस करके ऊपर जा चुका था। गाइस जा चुका था, हम कह सकते हैं कि जैसे निफ्टी पचास परसेंट रिट्रेसमेंट को होल्ड नहीं कर पा रही थी, एक डाउनफॉल दिख रही थी, उस तरीके से इकसठ पॉइंट आठ परसेंट के रिट्रेसमेंट लेवल को बैंक निफ्टी होल्ड नहीं कर पा रहा था। आप देख सकते हैं बैंक निफ्टी अपमूव दिखाई, वापस बैंक निफ्टी में एक डाउनफॉल आ गई इकसठ परसेंट रिट्रेसमेंट से। हमने आज भी देखा था, प्रीवियस दो दिन पहले भी हमने देखा था कि बैंक निफ्टी ने अपमूव दिखाई, वापस वहां से बैंक निफ्टी नीचे आ गई। तो ये मार्केट में एक कंफ्यूजन क्रिएट करने वाली बात है, क्योंकि निफ्टी इतना स्टिल वीक है, निफ्टी बहुत ज्यादा वीक हो रहा है, निफ्टी अड़तीस पॉइंट दो रिट्रेसमेंट लेवल पे तक जा चुका है, पर बैंक निफ्टी अभी तक वीक नहीं हुआ। अब मैंने आपको क्या बताया था निफ्टी में कि निफ्टी में moving averages बहुत जल्दी ब्रेक हो रहे हैं प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन में। आप देख सकते हैं according to bank Nifty previous day यानी कि थर्ड जून सेकेंड जून को बैंक निफ्टी ने अपने जो सपोर्ट था उसका टेन डे का मूविंग एवरेज था और उस तक को भी ब्रेक नहीं करा, यानी कि प्रीवियस कल के सेशन में बैंक निफ्टी ने कोई भी मूविंग एवरेज को ब्रेक नहीं करा और उसके ऊपर ही जाके क्लोजिंग दी। आज हमने देखा कि उसने टेन डे का मूविंग एवरेज के ऊपर नीचे जाके क्लोजिंग दी। सो गाइस अकॉर्डिंग ये एक बहुत ज्यादा कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है मार्केट के अंदर कि हमें किस तरीके से ट्रेड लेना चाहिए। ऐसे बहुत से ज्यादा स्टॉक्स हैं जो बहुत उल्टे तरीके से चल रहे हैं, यानी कि जब हमें सेलिंग पॉइंट दिखता है हम वहां पर सेलिंग जब करने बैठ रहे हैं तो मार उस वो पर्टिकुलर स्टॉक पे एक ऐसी बाइंग आ रही है या एक ऐसा साइडवे शुरू हो जाता है जहां से हमारे पैसे डूबना शुरू हो रहे हैं। सो गाइस अभी मार्केट एक बहुत ज्यादा रिस्क बन चुका है इस टाइम में। अब हमें देखना है कि मार्केट में क्या रिएक्शन आ सकता है। गाइस जो मैंने एक जो चीज निकाली है उसकी वजह से मैं आपसे कह सकता हूँ कि मार्केट में एक फॉल आ सकता है, शायद हम न्यू लोज भी जा सकते हैं। New lows in the swing lows की मैं बात नहीं कर रहा, जो इस फिबोनाची रिट्रेसमेंट में जो हमने टॉप से लो तक बनाया था वहां पे शायद वहां पर मार्केट जा सकती है। गाइस आप लोग सोच रहे होंगे कभी मैं आपसे कहता हूँ मार्केट ग्यारह हज़ार दो सौ तक जाएगी, कभी मार्केट आपसे कहता हूँ कि दस हज़ार को भी शायद तोड़ सकती है। गाइस हर दिन ऐसी ऐसी चीजें आती रहती है जिससे हमारा जो एक बात करने का या हमारा एक जो सोचने की चीज होती है वो बदल जाती है। हर दिन कोई नया ऐसा पैटर्न डेवलप हो जाता है उससे हमें पता चल जाता है कि मार्केट में किस तरीके से रिएक्शन है। तो हम एक ही चीज को लेकर नहीं चल सकते, हमें हर दिन नई चीज को लेकर सोचना पड़ेगा कि कभी क्या हो सकता है, कभी क्या हो सकता है, तभी हम मार्केट में ट्रेड कर सकते हैं और पैसा कमा सकते हैं। सो गाइस अभी भी आप देख सकते हैं सिर्फ इसने एक मूविंग एवरेज तोड़ रखी है बैंक निफ्टी ने, और अभी जो इसका सपोर्ट आ रहा है, अगर हम वापस एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं तो ये ये हम कह सकते हैं एक ट्रायंगुलर पैटर्न बना हुआ है अप मूव की तरह। आप देख सकते हैं जो प्रीवियस इसका हाई था, स्विंग हाई, बैंक निफ्टी ने उसको भी क्रॉस करा था। और मैंने आपको सेकंड जनवरी वाली वीडियो में कहा भी था कि गाइज ये ब्रेक हो चुका है, पर अगले ट्रेडिंग सेशन में हम कह सकते हैं कि शायद वापस एक मार्केट फॉल सिग्नल दे दे और मार्केट एक ड्रॉप कर दे या ड्रॉप हो जाए। और गाइज बिल्कुल वैसा ही हुआ। अगर आप मेरी प्रीवियस वीडियो देखेंगे अपलोड, उसमें आपको मैंने पहले ही बता दिया था कि ये जो ब्रेकआउट आया ये फॉल्स ब्रेकआउट हो सकता है और वापस एक मार्केट फॉल ले सकती है, और बिल्कुल वैसा ही हुआ। अकॉर्डिंग टू निफ्टी की अगर हम बात करें तो निफ्टी ने अपने प्रीवियस हाई तक को भी क्रॉस नहीं करा और hundred day exponential moving average के ऊपर भी नहीं जा पा रही है। सो, अब हमें ट्रेड किस तरीके से अकॉर्डिंग करना है, कल भी हम बारह बजे तक वॉच करके चलेंगे nifty banknifty में कि किस तरीके से बैंक निफ्टी और निफ्टी मूवमेंट दे रहा है, क्योंकि गाइस हमने देखा है कि प्रीवियस सेशन में यानी कि सेकंड ऑफ जैन को एफ आई ने साढ़े आठ सौ करोड़ की सेलिंग करी है इंडेक्स के अंदर। सो गाइस वो हमारी मार्केट के लिए एक अच्छी बात नहीं थी और उसकी वजह से भी हमने आज के डे, डे के अंदर एक वो देखा कि मार्केट में एक फॉल आई है। गाइस अगर मैं अब आपको बताना चाहूँ तो इंडेक्स ऑप्शंस पे एफ आई ने सत्रह सौ करोड़ की आज बाइंग कर रखी है और हम बात करें इंडेक्स फ्यूचर की तो इंडेक्स फ्यूचर में साढ़े चार सौ करोड़ की सेलिंग कर रखी है एफ आई ने। अब ये क्या कंक्लूड कर रही है, क्योंकि अगर हम प्रीवियस डे को देखेंगे यानी कि सेकंड ऑफ जैन को देखेंगे तो एफ आई ने अस्सी करोड़ की बाइंग कर रखी थी इंडेक्स ऑप्शन में, उसके अकॉर्डिंग आठ सौ करोड़ की फ्यूचर्स में सेलिंग कर रखी थी, फ्यूचर्स की सेलिंग कर रखी थी। इसका मतलब हमने यही समझ लिया कि उसके बाद हमने क्या देखा जब फ्यूचर्स की सेलिंग करी कि मार्केट आज के ट्रेडिंग सेशन में ड्रॉप करी। आज हम देखते हैं कि एफ आई ने क्या कर रखा है, तो एफ आई ने आठ सौ करोड़ नहीं साढ़े चार सौ करोड़ की सेलिंग कर रखी है, उसके अकॉर्डिंग सत्रह सौ करोड़ की ऑप्शंस को बाय कर रखा है इंडेक्स ऑप्शंस को। अब ये हमारी मार्केट के लिए किस तरीके से रिएक्ट कर सकती है। अब मैं अगर आप मैं सोचने में जाऊं या मैं एक एजम्पशन लेके चले कि अगर ऑप्शंस की इन्होंने बाइंग कर रखी है, ऑप्शंस किस चीज की बाइंग कर रखी होगी, अगर हम एक एजम्पशन लेकर चलते हैं, हम कंक्लूजन में आने की कोशिश करते हैं, सो गाइस हमें लगता है कि इन लोगों ने कॉल ऑप्शन बाय कर रखी होगी। क्यों बाय कर रखी होगी? क्योंकि वो उन लोगों को अभी कम प्रीमियम में मिल रहे होंगे। गाइस कम प्रीमियम में मिल रहे होंगे, उन लोगों ने बहुत हैवी क्वांटिटीज में सत्रह सौ करोड़ की ऑप्शंस को बाय कर लिया होगा nifty banknifty को। और अब किस तरीके से मैं ये आपसे कह रहा हूँ, क्यों मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि अगर मैं ये ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ तो मुझे लग रहा है कि यहाँ पर एक सपोर्ट है, ये सपोर्ट से शायद एक अपस्पर्ट मिल जाए nifty banknifty या कल मार्केट के अंदर, तो शायद ये हमें एक अच्छी मूवमेंट दे सकता है। और दूसरी बात हम क्या कर सकते हैं कि इन लोगों ने पुट ऑप्शंस बाय कर रखे हो। जिस तरीके से हैवी सेलिंग आ रही है यू एस मार्केट में भी हम देख रहे हैं कि साढ़े तीन सौ पॉइंट की ड्रॉप आई थी पर उसके ऊपर रिकवर कर गया था। फिर आज भी हम देख रहे हैं चार सौ साढ़े चार सौ पॉइंट का ड्रॉप यू एस मार्केट के अंदर आया हुआ है, क्योंकि एक एप्पल की बैड न्यूज आई थी, वो भी मैं आपको उस टाइम पे ही वीडियो पे डिस्कस करूंगा। हैंग सेंग साढ़े सात सौ पॉइंट नीचे गिर गया था और अभी भी हम देख रहे हैं कि हैंग सेंग एक फॉल दिखा सकता है। सो गाइस ये जो यू एस जो बाहर की मार्केट है वो हमारी मार्केट को इम्पैक्ट कर रही है, पर जो हमारे घरेलू जो एक बात जो हमारे यहाँ के जो सेंटिमेंट्स हैं वो थोड़े बहुत पॉजिटिव चल रहे हैं, उसकी वजह से मार्केट थोड़ी बहुत स्टेबल है, वरना यू एस और हैंग सेंग की तरह मार्केट हमारी भी गिर सकती थी। अब हमें देखना है कि किस तरीके से एफ आई काम कर रहे हैं, वो हम बारह बजे के बाद ही ट्रेडिंग कल भी स्टार्ट करेंगे। तो मैं आपसे मिलता हूँ कल नई अगली वीडियो में साथ, जो आपके लिए मैंने वीडियो अपलोड कर रखी है जो मैं करने वाला हूँ रिसेशन के ऊपर, वो भी आप देख सकते हैं।